Hi friends, welcome to my channel. चलिए इस ठंड के मौसम में मिलने वाला शादियों में एक टेस्टी सब्ज़ी बनाते हैं घर पे ही, बहुत ही कम सामान से, घर के ही सामान से। मेथी यहाँ मैंने लिए, मेथी भी आसानी से ठंड के मौसम मिल जाता है। एक बंडल मेथी को मैंने बारीक काट लिया था, अच्छे से धुल के दो से तीन पानी से। उसके साथ मैंने एक फ्रेश मटर लिया, आप इसकी जगह चाहे तो फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। और मसालों के लिए मैंने एक एक कटा हुआ प्याज लिया है, दो से तीन लहसुन लिया है छिल करके, एक इंच अदरक है और मैंने तीन से चार काजू के भी लिए हैं। उसके साथ मैंने एक टेबल स्पून सूखी धनिया लिया है, आप धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। और एक कटोरी यहाँ मैंने दही लिया है। उसके एक पैन लिया है, पैन में हम बटर डाल देंगे। यहाँ बटर घी से ही बनाएँगे तो उसका स्वाद और भी अच्छा आएगा। काफ़ी रिच सब्जी है, बहुत ही टेस्टी है। उसी के साथ यहाँ पे जो कटे हुए मेथी मैंने ली है, मेथी के पत्ते, वो हम डाल देंगे। और उसी के साथ यहाँ पे मैं जो मटर लिया है, हल्का सा मेथी को भून लेंगे, उससे जो मटर हमने छिल के रखा था वो भी डाल देंगे। हल्का सा नमक डाल करके, बस हल्का सा कि ये जल्दी पक जाए, डाल करके और दो मिनट इसको ढक करके हम इसे पका लेंगे। लो फ्लेम पे इसको दो मिनट ढक करके अच्छे से पका लेंगे। देख सकते हैं मेथी और मटर अच्छे से पक गया है ये, और इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। और उसी बाउल में हम फिर एक एक टीस्पून उसी बाउल में हम एक टे, टेबल स्पून यहाँ मैंने घी डाल दिया। घी की फिर बटर भी डाल सकते हैं। और थोड़े से जो काजू ली वो डाल देंगे, लहसुन है, प्याज है, अदरक है, इन सारी चीज़ों को डाल करके अच्छे से भून लेंगे हम। हल्का सा भुनने में कलर बहुत चेंज नहीं चेक करना है कि बस ये कि प्याज हल्का सा हो जाए। उसी के साथ यहाँ पे मैंने एक टीस्पून काली मिर्च का काली मिर्च डाल दिया। अब काली मिर्च का पाउडर हो तो भी डाल सकते हैं। और दो से टमाटर डाल दिए। एक टेबल स्पून यहाँ पे मैंने सूखी हुई धनिया लिया है, उसको भी हम डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद यहाँ पर हल्का सा नमक डाल देंगे, जिसके टमाटर और प्याज अच्छे से हो जाए। और थोड़ा सा दो मिनट तक इसको ढक देंगे और धीमी आंच करके, गैस का फ्लेम लो करके इसको ढक देंगे। अब देख सकते हैं कि टमाटर थोड़ा गल गया है। इस स्टेज में हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम थोड़ा बंद कर देंगे। देख सकते हैं टमाटर अच्छे से गल गया है। गैस का फ्लेम यहाँ पे ऑफ करके हम यहाँ पे इसको एक बाउल में ले लेंगे, बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और उसी पैन में हम जब तक टमाटर थोड़ा ठंडा हो रहा है उसी पैन में हम एक टेबल स्पून फिर घी डाल देंगे। और एक टीस्पून यहाँ पे मैंने जीरा डाल दिया है। और उसी के साथ यहाँ पे एक से दो यहाँ पे।
एक से दो यहाँ मैंने इलायची डाल दिया है, मैंने बड़ी वाली इलायची डाली है, हल्का सा कूट करके। आप छोटी वाली भी इलायची डाल सकते हैं। और उसी के साथ यहाँ पे मैंने एक इंच दालचीनी का डाल दिया है। और हल्का सा इसको भून लेंगे हम। और भूनने के बाद यहाँ हमने जो टमाटर टमाटर को पेस्ट बना के रखा था, इसका टमाटर का फ्राई करके उसका पेस्ट बना लेंगे, उसको भी डाल देंगे साथ में। और उसी के साथ यहाँ पे दही लिया है कटोरी, दही को मैंने फेंट के लिया है, बिना फेंटे ना लें। किसी भी चम्मच की सहायता से आप एक ही डायरेक्शन में इसको फेंट सकते हैं। अब दही ना खाना चाहते हो तो आप इसके जगह मलाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दही से थोड़ा खट्टापन भी आएगा और मैंने काजू डाला है, इससे थोड़ा क्रीमी टेक्सचर भी आएगा। इन सारी चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही डालने के बाद हमें बहुत ज़्यादा इसे पकाना नहीं है। काफ़ी देर तक पकाएँगे तो इसमें घी निकलने लगेगा, क्योंकि टमाटर भी पके हुए हैं, मसाले भी अच्छे से पके, बस दो मिनट लगेंगे उसको बनने में। दो मिनट बस इसे हमें चलाना है कि दही और प्याज अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद यहाँ पे हमने जो मटर मटर और मेथी को अच्छे से भून के रखा था वो हम डालेंगे इसमें। दो मिनट तो इसको हल्का सा पका लेंगे हम। उसके बाद मेथी और मटर को मैंने भून के पका के रखा था, उसको भी डाल देंगे। वो भी मटर और मेथी अच्छे से पक चुका है तो बहुत टाइम नहीं लगता इसको पकने में। उसको डाल के बस हमें दो मिनट तक उसको चलाना है बस। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि ये मसालों में अच्छे से मिक्स हो जाए मेथी और मटर। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार आप इसे बनाएँगे तो आपको हफ़्ते में चार दिन इसे बनाना चाहेंगे। और ठंड में तो आसानी से मटर भी मिल जाते हैं और मेथी भी आसानी से मिल जाता है। अब फ्रेश मटर की, फ्रेश मेथी की जगह आप कसूरी मेथी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर फ्रेश मटर, मेथी आपको ना मिले तो आप इसकी जगह कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। वो तो हमेशा मिलता है, गर्मी में या ठंड में हमेशा ही मिलता है उसे। दो मिनट तक हमें इसे पकाना है बस। देखिए दो मिनट हो गया, उसके बाद हम एक टीस्पून यहाँ पे ऊपर से थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। आपको और स्पाइसी चाहना है तो आप इसमें इसकी जगह यहाँ पे आप एक टेबल स्पून गरम मसाला के साथ साथ एक टेबल स्पून यहाँ पे आप रेड चिल्ली पाउडर भी डाल सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बना हुआ, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे रोटी पराठे के नान के साथ इसे आप खा सकते हैं या गर्म गर्म चावल के साथ भी इसे खा सकते हैं। और ऊपर से हमने यहाँ एक टेबल स्पून यहाँ मैंने घर की मलाई, दूध की मलाई को हल्का सा फेंट करके वो डाल दिया है मैंने। अब बाहर की भी क्रीम ला करके डाल सकते हैं।
अब देख सकते हैं कि हमारी मटर मेथी मटर मेथी की मलाई बन के तैयार हो गई है। उसको बस थोड़ा सा हम ढक देंगे हम। उसके बाद इसको हम सर्व करेंगे। यहाँ देखिए मैंने एक बाउल में ले निकाल लिया। ऊपर से थोड़ा सा हम मटर जो फ्राई करके रखे थे, थोड़े से मैंने बचा के रखे थे, उसको भी ऊपर से हल्का सा डाल देंगे गार्निश के लिए। आप देख सकते हैं कि देखने में कितना अच्छा लग रहा है ये। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। ऊपर से हल्के से हरे हरे धनिया से सर्व कर देंगे। आप इसको रोटी के साथ, पराठे के साथ, नान के साथ गर्मा गर्म चावल के साथ भी खा सकते हैं इसे। रात के डिनर में या सुबह के लंच आफ्टरनून के लंच में भी आप इसे बना के खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें जिससे आपके आपके पहले सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलती रहे। बेल आइकन बटन आप ज़रूर दबा दें।